क्या आप लोगों ने कभी XENOESTROGEN के बारे में सुना है? कोई बात नहीं, बहुत से डॉक्टर्स, डाइटिशियंस और पेशेंट्स को भी इसके बारे में कुछ नहीं पता। यही फ़र्क है कि PROTSAHAN प्रोग्राम की इन डेप्थ मेडिकल रिसर्च और डाइट नॉलेज की वजह से हम बहुत सी लोगों की बीमारियों को इफेक्टिवली रिवर्स कर पा रहे हैं। XENOESTROGEN वो केमिकल एंटाइटीज होती हैं जिनकी हाफ लाइफ बहुत ज़्यादा होती है, जो डिसइंटीग्रेट इजीली नहीं होते, और ये वो जहर की तरह हमारी बॉडी के फैट टिश्यूज में इकट्ठे होते रहते हैं। यानी कि जितने आपका मोटापा, जितने आपके शरीर में चर्बी, उतना ही XENOESTROGEN का आपको नुकसान। XENOESTROGEN क्या करते हैं? ये फॉल्सली ईस्ट्रोजन की ट्रिगरिंग कर देते हैं जिसकी जिस वक्त कोई ज़रूरत नहीं होती, और इसके वजह से बहुत सी फीमेल डिसऑर्डर जैसे ब्रेस्ट में गांठें होना, पीसीओडी होना, इनफर्टिलिटी होना, ब्रेस्ट कैंसर होना, uterine cancer, endometrial hyperplasia, menorrhagia, metrorrhagia, बहुत सी गायनेकोलॉजिकल इश्यूज, ब्लीडिंग टाइम से नहीं होना, ब्लीडिंग ज़्यादा होना, हार्मोनल इम्बैलेंस, बाल झड़ना, एक्ने होना। इसके अलावा ये आपके इम्यून रिस्पॉन्स को नेगेटिवली इम्प्लीकेट करते हैं, जिसकी वजह से ऑटो इम्यून डिजीजेज भी होती हैं और आपकी इम्यूनिटी भी कम होती है। अब स्वाभाविक है आपका सवाल होगा कि XENOESTROGEN कहाँ से आते हैं, इनसे कैसे बचें। XENOESTROGEN का सबसे मेजर रोल या सोर्स है डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध और दूध से बनी सभी चीज़ें, एनिमल प्रोटीन्स यानी अंडे, मीट का सेवन। इसके अलावा आपके बहुत प्यारे प्लास्टिक कंटेनर जिसमें आपका सारा रेस्टोरेंट फूड और घर में फूड पैकेजिंग इंडस्ट्री भी इसको बहुत यूज़ करती है। इसके अलावा कन्वीनियंस के लिए माइक्रोवेव का यूज़, कुछ आपके बहुत प्यारे कॉस्मेटिक्स, एक नॉर्मल अर्बन वुमेन ऑलमोस्ट 400 से 500 केमिकल्स डेली यूज़ कर लेती है on normal cosmetics like hair colour, perfumes, powders and various other lipsticks etcetera. इसके अलावा हमारे केमिकल पेस्टिसाइड एंड इंसेक्टिसाइड, हो सकता है वो आपके हाथ में नहीं है, बट जो चीज़ें आपके हाथ में हैं उनसे रुकिए, उनको बचाइए, उनको हेल्दी ऑल्टरनेटिव्स यूज़ करने की कोशिश कीजिए। तभी आप इतने, आप सोच रहे हैं ना कि क्यों इतने फीमेल डिजीजेज और कैंसर्स कॉमन होते जा रहे हैं, बिकॉज रोज रोज आप कई बार कई गुना ज़्यादा XENOESTROGEN आज की डेट में यूज़ कर रहे हैं, जो आज से 10 से 15 साल पहले नहीं होता था। XENOESTROGEN ही बहुत सी हार्मोनल प्रॉब्लम इंक्लूडिंग थायराइड की बीमारियों के लिए भी जिम्मेदार है, और मेल्स में भी ये गायनेकोमेस्टिया यानी कि मेल ब्रेस्ट, उसके अलावा प्रोस्टेट कैंसर और टेस्टिकुलर कैंसर्स के लिए जिम्मेवार है। इसका रोल इम्प्लीकेशन डिप्रेशन, एंग्जाइटी और मूड स्विंग्स में भी बोथ मेल्स एंड फीमेल्स में पाया जाता है।